इस वीडियो में हम आर्थो पोड़ा के महत्तपूर्ण प्रश्णों के प्रेक्टिस सेट को सालू करेंगे क्वेस्चन नमबर एक है हाउस फ्लाई का लार्वा कहलाता है यहाँ पर चार प्रकार के लार्वा के नाम दिये गया है सबको देख लेते हैं सबसे पहले है जुवे नाइल लार्वा जो जुवे नाइल लार्वा है यह किसका है यह एसकेरिस का लार्वा है इसके बाद ट्रोकोफोर लार्वा यह है नेरीस का लार्वा और जो टॉर्नेरिया लार्वा है यह है ब्लैनो ग्लासस का लार्वा तो यहाँ पर पूछा गया हाउस फ्लाई का लारवा तो यह maggot कहलाता है यहाँ पर C option correct हो जाएगा काक रोच के जो mouth parts होते हैं वो किस प्रकार के होते हैं तो देखें जो mouth parts होते हैं उसमें से one pair labrum, one pair mandible, one pair maxillie और एक labium तथा एक hypo pharynx होते हैं तो यह mandibulate प्रकार के होते हैं तो यहाँ पर option A correct हो जाएगा अगला question है काक रोच में स्वसन अंग है यहाँ पर respiratory organ पूछा गया है क्या कहलाते हैं तो यह कहलाते हैं Trachea, किसी भी जो insect होता है जो insect की भाहाँ ती जो काक रोच की जो रुधिर गुई का होती है उसमें साखित फैली होई यानि कि जो ब्राच्ड होती है और फैली होई होती है उनमें बंद स्वांस नलियों या ट्रैकिया का एक जाल पाया जाता है जिसके अंदर ट्रैकियल ट्रंक्स होती है और ये ट्रैकियल जो ट्रंक्स होती है वो दस जोड़ी छिद्रोंशे बाहर खुलती है जिसे इस्पाई रेकल कहते है काक रोज में मैल पीगी नलिकाओं का क्या कार है तो जो मैल पीगी नलिकाओं होती है उनकी संख्या होती है काक रोज में 60 से 150 तक होती है और इस पर एक विसेश प्रकार की क्या होते हैं ब्रस वार्डर भी लगे होते हैं और ये किस से संबंदित होते हैं ये उत्सरजन से संबंदित होते है अगला कोशन है कीटों तथा काकरोच के संयुक्त नेत्र की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है यानि कि जो इंसेक्ट होते हैं और जो काकरोच है उनमें कमपाउंड आई पाई जाती है तो compound eye की सबसे छोटी small unit यहाँ पर पूची जा रही है क्या होती है तो काक्रोज की जो eye होती है उसमें प्रत्तेक eye में लगभग 2000 visual elements की यह बनी होती है जिन्हें क्या कहते हैं ometeria कहते हैं यहाँ पर D-option correct होगा notum संबंधित है notum क्या होता है तो notum is the dorsal part of the insects thoracic segment यानि कि जो कीट का thoracic भाग का प्रष्ठक खंड है वो notum उससे संबंधित है तिल्चटे के रुधिर में सोसन वरड़क नहीं होता है तो यहाँ पर यह पूचा गया है कि जो काक्रोज है उसके जो blood में सोसन वरड़क नहीं होता है इसका अर्थ क्या है तो इसका अर्थ है कि जो tissues होते हैं उसमें oxygen आंतर कोशी कोशी काओं द्वारा सीधी पहुच जाती है यहाँ पर D option correct होगा अगला question है निम लिखित में से किसकी उपस्तिती द्वारा male cockroach और female cockroach को पहचाना जा सकता है किसके द्वारा तो देखिए जो गुदा सूक द्वारा होता है यानि कि anal spine के द्वारा दोनों को पहचाना जा सकता है तो यहाँ पर D option correct होगा निम लिखित में से कौन सा कीट social आदत का यानि सामाजी कीट कहलाता है तो देखिए जो termites होते हैं ठीक है termites में ललब दीमक इनको कहते हैं कि यह सामाजी कीट है यह सामाजी का आदत का कीट है कैसे जो सुसंगठी cost वाले समदाय में रहते हैं और ये termites का मुख food क्या होता है, cellulose होता है, इनको worker, soldier, punk सहीत, punk विहीन आदि में विभेदित भी किया जा सकता है, निम्लकित में से कौन सा insect नहीं है, यहाँ पर चार option दिये गया है, तो इसमें से ये हमें पता करना है कि इन में से कौन सा कीट नहीं है, कौन सा insect नहीं है, यह एक इनसेक्ट है, यह तो हो ही नहीं सकता, ठीक है, इनसेक्ट है, यहाँ पर पुछा जा रहा है कि इनसेक्ट नहीं है, तो जो क्या होता है टिक्स होते हैं यानि कि जो किलनी हिंदी में बोलते हैं किलनी ठीक है तो ये जो टिक्स होते हैं ये इसमाल ब्लड सकिंग बक्स होते हैं तो ये कीट नहीं कहलाए जाते हैं ठीक है ये परजीवी के रूप में रहते हैं ये जो टिक होते हैं यानि कि हिंद क्या है ये भी इंसेक्ट है सल्क द्वारा जो धके हुए पंक वाले इंसेक्ट होते हैं और सिल्वर फिस ये भी इंसेक्ट है तो यहाँ पर आप्शन बी करेक्ट हो जाएगा कौन सा कीट नहीं है टिक कीट नहीं है कॉगलोबेट ग्लेंड उपस्थित होता है यह किसमें उपस्थित होता है तो जो मेल कॉग्रोच होता है उसमें यह कॉगलोबेट ग्लेंड उपस्थित रहती है यह एक नली प्रकार की होती है किस प्रकार की होती है यह एक नली प्रकार की होती है और यह इसका function क्या है यह इस पर्माइटो 4 के जो outer layer है नि जो बाह इस तर है उसका secretion करती है काक रोच में हिर्द है यानि कि जो heart होता है वो कितने chamber वाला होता है तो काक रोच में जो heart होता है वो 13 chamber वाला होता है तो काक रोच में देखिए जो blood होता है वो कैसा किस प्रकार का होता है open या lacular प्रकार का होता है जो circulatory system है वो किस प्रकार का होता है open या lacular प्रकार का होता है और जो हिर्दय होता है वो funnel shaped के 13 chamber का बना होता है और heart का जो अगला नली आकार वाला जो भाग है वो क्या कहलाता है anterior erota कहलाता है तो यहाँ पर C option correct होगा काक रोज की जो लार है सलाईवा में होता है कौन सा एंजाईम होता है काक रोज की सलाईवा में तो काक रोज की सलाईवा में एमाईलेज एंजाइम होता है ठीक है यहाँ पर B option करेक्ट होगा एमाईलेज एंजाइम तो यह जो लार होती है उसको इकठा रखने के लिए जो प्रतेग ग्लैंड के साथ पतली वॉल का रिजर वायर या रिसेप्टिकल भी जुड़ा रहता है काक रोज के जो कमपाउंड आई है उसमें तेज प्रकास में किस प्रकार का प्रतिविम्ब बनता है तो इसमें देखे क्या होता है कि जो काक रोज का जो संपूर्ण आई होती है उसके द्वारा दिखाई देने वाला प्रतिविम्ब प्रकास के बहुत से धबों के मिलने से बनता है तो इस प्रकार के प्रतिविंब को क्या कहते है मोजेक या एपोजीसन प्रतिविंब कहते है तो यहाँ पर B option correct हो जाएगा एपोजीसन प्रतिविंब काक रोच में पेरी ट्रीम है पेरी ट्रीम क्या होती है एक Spiracle को घेरने वाला Annular Isklerite होता है यह इसमें से जो Tracheal Trunks होती है वो 10 जोडी ठीक है Tracheal Trunks क्या होती है 10 जोडी चिद्रों से होकर के बाहर खुलती है जिन्हें Spiracle या Istigmata कहते है प्रतेक Spiracle के चारों और एक Annular Isklerite होता है जिसे Peritrim कहते है तो यहाँ पर option B correct होगा काक रोच में peritrim क्या है एक spiracle को घेरने वाला annular isclerite काक रोच में perivisceral sinus किस से सम्मंधित है तो जो काक रोच है उसकी जो silome को क्या कहते है हीमोसील कहा जाता है और जो हीमोसील है वो किस में बटा होता है वो तीन sinus में बटा होता है और perineural या external sinus तो यहाँ पर पुछा गया है कि perivisceral sinus किस से सम्मंधित है तो यह हीमोसील से सम्मंधित है क्योंकि हीमोसील को ही तीन sinus में डिवाइड किया जाता है बटी रहती है अगला question है काक रोच में dorsal sinus सम्मंधित है अभी हमने जो पढ़ा वही है कि dorsal sinus pericardial हीमोसील से सम्मंधित है यह option यहाँ पर correct होगा pericardial हीमोसील से सम्मंधित है अगला question है काक रोच का जो compound आई है उसमें अगर कम प्रकास है तो उसमें किस प्रकार का प्रतिविम बनता है तो इसमें देखिए यहाँ पर पूचा गया है कि जो dim light में किस प्रकार का यहाँ प्रतिविम बनता है तो वो super position प्रतिविम बनता है यहाँ पर a option correct हो जाएगा काक रोच में LRE की जो पेसियां है वो किस से related हैं किस से सम्मंधित हैं तो काक रोच में जो LRE की पेसियां होती है वो pericardiai quarter में हिर्दाय के दोनों और प्रतेक खंडों में एक जोड़ी पंखे की आकरती की त्रिभुजा कार LRE पेसियां होती है यानि कि यहाँ पर जो LRE पेसियां है वो किस से सम्मंधित हैं हर्ट से सम्मंधित हैं हिर्दाय की कार्रिकी से सम्मंधित हैं C option यहाँ पे correct होगा काक रोच में किस तरह का circulatory system पाया जाता है तो हमें पता है कि किस प्रकार का पाया जाता है open प्रकार का पाया जाता है लेकिन देखिए यहाँ पर open नहीं लिखा हुआ है लेकिन open को ही और क्या कहते हैं लेकुनर प्रकार का कहते हैं तो यहाँ पर A option correct होगा लेकुनर प्रकार का open प्रकार का पाया जाता है काक रोच के सोसन में oxygen का जो वहन है वो किस के द्वारा होता है तो देखिए जो काक रोच में जो सोसन में oxygen का वहन है उसमें से tissues को सीधे oxygen मिलती है यहाँ पर D option correct होगा काक रोच के उथीका में कितने अंडे होते हैं यह कि उथीका क्या होता है उथीका का मतलब है अंड कवच उथीका का मतलब क्या है अंड कवच और यह जो अंड कवच जानी उथीका है इसके निर्माड है तो vestibulum की अंदर की सतह पर collateral gland के secretion में आ जाते हैं जिसके बाद overall से एक अंडा इसके अंदर आता है और इस प्रकार से एक उथीका के अंदर कितने अंडे रखे जाते हैं अंडे किस प्रकार के होते हैं तो यह अंडे जो होते हैं इनके वो centrolacithil होते हैं ठीक है centrolacithil यानि यहाँ पर D option correct होगा काक रोच में कितने spiracle उपस्थित होते हैं अभी हमने पिछले question में पढ़ा था कि 10 जोड़ी spiracle उपस्थित होते हैं इसमें से यह क्या होते हैं respiratory आरगन में tracheal trunks 10 जोड़ी छित्रों दौरा बाहर खुलती है जिन्हें क्या कहते हैं spiracle कहते हैं तो यह बहुत question important है यहाँ पर D option correct होगा 10 जोड़ी निम्लकित में से किसके जो wings हैं वो आवसेसी होते हैं तो देखिए जो blata orientalis होता है उसके punk आवसेसी होते हैं यह होता क्या है जो blata orientalis है इन्हें अक्सर water bucks के नाम से भी कहते हैं water bucks इनको किस नाम से पुकारते हैं water bucks के नाम से तो यह जो होते हैं water bucks यह अक्सर सीवर नालियों और नम स्थानों में पाय जाते हैं और जो इनकी जो vestigial wings है वो blata orientalis के female में होता है और male में यह salt और fully developed होते हैं तो यहाँ पर यह भी clear होना आवस्यक है और जो बांकी की life cycle है वो पूरी काक्रोज की तरह होती है तो यहाँ पर option क्या correct होगा यहाँ पर option D correct होगा कि किसके पंक आवसेसी होते हैं मादा, blata और orientalis के पंक आवसेसी होते हैं काक्रोज उथीका किसके द्वारा स्रावित होती है तो जो काक्रोज में उथीका है अंड का वच है वो collateral gland के द्वारा स्रावित होती है यहाँ पर option C correct हो जाएगा collateral gland के द्वारा काक्रोज में मुख उत्सरजी पदार्त है यह question भी बहुत important है तो काक्रोज में जो मुख उत्सरजी पदार्त है वो क्या होता है यूरी केसीड होता है B option यहाँ पर correct होगा काक्रोज की फैलिक ग्रंतियां मुखता सहायक है काक्रोज की जो फैलिक ग्रंतियां है वो मुखता किसमे सहायक है तो देखिए जो spermatophore है उसमें यह बनाने में सहायक होती है फैलिक gland यह होता क्या है spermatophore जो होता है वो ejaculatory duct से होकर नीचे की और गती करता है और अंत में फीमेल के जनाइटल चैंबर के अंदर इस पर मैथिकल पैपिला पर डिपोजिट कर दिया जाता है और यहां जो फैलिक ग्लैंड है इसके चारों और अपना स्राव विसरजित करती रहती है तो यहां पर पूचा गया है कि यह जो फैलिक ग्लैंड है यह मुक्यता किस से सहायक है तो यह सहायक है इस पर मैटो-फोर बनाने में काकरोच में रुपांतरण मुक्यता नियंतरित होता है अब यहाँ पर यह question बहुत important है कि जो रुपांत्रण है वो किसके द्वारा नियंत्रित होता है देखिए तो यह जो है हार्मोन है दिये गया है यह सब क्या है इसमें से एक हार्मोन का नाम है लिखा हुआ है यहाँ पे तो जो कार्पोरा एलेटा है यह क्या होता है एक हार्मोन होता है और यह टिस्यूज की ब्रद्धी और विभेदी करण का नियंत्रण करके रुपांत्रण एवां मोल्टिंग को समय से पूर्व हो जाने पर रोकने का काम करता है तो यहाँ पर यह C option correct होगा काक रोच में जो विजन है वो किस प्रकार का होता है द्रश्टी जो होती है वो किस प्रकार की होती है तो इसमें यह question बहुत बार पूछा गया है काक रोच में जो द्रश्टी होती जो विजन होता है उसमें से एक प्रकास चिन एक Ometidium दोरा बनता है और इस प्रकार के प्रतिबिम्ब को क्या कहते हैं मोजेग या एपो जीसन प्रतिबिम्ब कहते हैं तो यहाँ पर A option correct होगा तो friends चैनल को subscribe कर लिजे वीडियो को share कीजे और bell icon प्रस कर लिजे जिससे आपको समय से वीडियो का notification प्राप्थ होता रहे